और मैं आपके न्यूज़ के माध्यम से बता दूं कि मेरी एक रिक्वेस्ट है कि हमारे जो एमएलए जी है, जो आव्हाड साहब और हमारे प्रेसिडेंट शमीम खान जी, एक्स विरोधी पक्ष नेता शानू पठान जी, उनको भी इधर पर आकर एक विजिट करना चाहिए और सुविधा की मांग करनी चाहिए। ये मेरी रिक्वेस्ट है हाथ जोड़ के आप लोगों से। देखिए, कल मैंने एक न्यूज़ देखा था और वीडियो मैंने देखा है जो नशेड़ियों का आतंक, जो कि एक स्कूल है जहां से एक तालीम हासिल करते हैं, वहां पे एक वॉशरूम जो होता है उसमें नशेड़ियों का आतंक आपने देखा होगा। तो मैं आज स्कूल में आया, ये कौसा में आइडियल के सामने है जो, और मैं आने के बाद यहाँ पे प्रिंसिपल तो थी नहीं, लेकिन जो इंचार्ज है उनसे मेरी मुलाकात हुई और मुलाकात होने के बाद उन्होंने मुझे जो चीज़ बताया है कि एक तो मैन पावर नहीं है इनके पास, सेकंड जो है टीचरों की कमियां हैं, थर्ड बात ये रही कि इधर पे बच्चे जो हैं वो किसी के भी फोन पे इनको दबाव की वजह से लेना पड़ता है, लेकिन जगह है कि नहीं है वो नहीं देखना पड़ता है, समझ गए। जबकि एक tmc की स्कूल है, उर्दू, इंग्लिश और मराठी मीडियम चलता है। और मैंने उनसे बात किया है कि आगे की और क्या-क्या बातें हैं, तो उन्होंने बताया कि पहला तो उन्होंने बोला कि जो कल जो वीडियो वायरल हो रही है तो वो शौचालय का रास्ता बाहर से है, लेकिन मैं तो अंधा नहीं था, मैं वहां चल के खुद गया और वो मेन जो एंट्रेंस है, और एंट्रेंस है आपके न्यूज के माध्यम से बता सकते हो कि मेन एंट्रेंस के पास से ही वो शौचालय का रास्ता है, जो वॉशरूम है वहां का। और जब मैं ऊपर जाके मैंने वहां पे देखा है तो मुझे ऐसा लगता है कि उधर माचिस और वो कुछ रिजला पेपर वगैरह आता है, मैंने उसकी जांच करके पूछा है तो कि रिजला पेपर होता है, उसकी पूरी फैक्ट्री है उधर पे। मुझे लगता है कि मुंब्रा के सारा रिजला पेपर और माचिस वो शौचालय में ही आके नशा होता था क्या? लेकिन जो नशेड़ियों को पकड़ा है कल, जो हमारे पदाधिकारी लोग आए थे, हमारे कांग्रेस के लोग थे, और उनसे भी मैंने बात किया है, उन्होंने बताया कि उनको पुलिस के अंडर कर दिया गया था, लेकिन अब आगे की कार्रवाई जो वो पुलिस करना चाहिए, ना कि उनको डरा धमका के छोड़ देना चाहिए। उनके ऊपर कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए, क्योंकि एक tmc स्कूल है और एक बच्चों की एक सुरक्षा होनी चाहिए, जो कि एक नशेड़ियों का आतंक चल रहा है। और मैं आपको बता दूं कि अगर वो नशेड़ी है, नशे के हालत में अगर कोई भी घटना बच्चों के साथ में होती है तो उसका जवाबदार कौन होएगा, बताइए आप मुझे। तो बहुत ही कठिन मामला था ये, मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगा। और मैंने आज इधर का विजिट किया और आप दिखा सकते हो कि जो मेन एंट्रेंस है, आपके वीडियो के जरिए दिखाइए कि मेन एंट्रेंस के पास जो गटर खुली हुई है और उधर पे दीवार सुरक्षा नहीं है। अगर उसमें कोई बच्चा गिर जाता है और ज्यादा ओवरफ्लो होने के कारण अगर वो बच्चा बह के कहीं गटर में चले जाता है और कुछ घटना होती है तो उसका भी जिम्मेदार कौन होएगा? क्योंकि सबसे पहला काम होता है थाने महानगर पालिका के अंडर में ये स्कूल है, ये सारा काम उनका है।
दो मंजिला शौचालय है, किसी भी प्रकार का काम नहीं हो रहा, उसमें सिर्फ गंदगी से भरा हुआ लेस है। क्या कहना चाहेंगे, क्या हालत आखिर क्यों ऐसी हुई है?
देखिए, मुंब्रा में हम तो चिल्ला चिल्ला के कहते हैं कि प्रशासन कमजोर है। ठीक है, अभी लोग जो घर में बैठे हुए सिर्फ वीडियो चलाते वो बोलेंगे आप ही का राज था, आप ही के एमएलए थे, आप ही के नगर सेवक थे। लेकिन मैं उनको भी बता दूं कि जब तक के देखिए कैसा होता है कि कंप्लेंट नहीं आती कोई चीज की तो उस चीज की सुविधा नहीं होती। होती है क्या? नहीं होती है। अगर यहाँ का जो मैन पावर है, जब मालूम है हमको कि tmc स्कूल है तो tmc उसको अच्छे से आ, सुधार सकती है, लेकिन नहीं मालूम था कि इस तरीके की सुधर रही है स्कूल। जो घटना, जो ऊपर नशेड़ियों का जो आतंक था, मुझे देखकर तो ऐसा लगता है कि 15-20 नशेड़ी डेली रहते रहेंगे इसमें। तो प्लीज मेरा tmc थाने महानगर पालिका और हमारे जो कमिश्नर है उनसे मेरी अपील है, रिक्वेस्ट है, और एजुकेशन मिनिस्टर जो है हमारे, उनसे भी मेरी एक रिक्वेस्ट है कि इस चीज पे पूरी तरीके से ध्यान दें। और ये जो गटर का जो दीवार का मैंने बताया वो, और जो शौचालय है उसका कुछ कारण सोचे।
ठीक है।
देखिए, हमारे मुंब्रा पुलिस ने तीन डिपार्टमेंट कुछ बनाया है, ठीक है, शायद दो ही होगा, लेकिन एनडीपीएस जो टीम होता है वो सबसे हाईफाई होता है, ठीक है। अगर वो एनडीपीएस की टीम में गया होगा तो मुझे यकीन है कि उसके ऊपर गुना दाखिल हुई होगी। बाकी और अन्य टीम क्या कर रही मुझे उससे कोई लेना देना नहीं है, लेकिन वो जो नशेड़ी है वो जिसके भी टीम में गए होंगे उनके ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए। और मैं एफआईआर कॉपी की मांग करूंगा, मुझे एफआईआर कॉपी भी चाहिए कि आपने उनके ऊपर गुना दाखिल किया है कि नहीं किया। क्योंकि देखिए, नॉर्मल नशेड़ी को आप छोड़ते हो वो समझ में आता है, लेकिन ये जहां पर एक बच्चे लोग जो इल्म हासिल करने के लिए, एजुकेशन के लिए आते हैं, और वहां पे अगर ये नशे का एजुकेशन सीखने मिलता है तो ये बहुत गलत है और इसके ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए और मुझे एफआईआर कॉपी चाहिए।